इस लेक्चर में हम कंपैरेटिव चार्ट करेंगे यूलोथ्रिक्स एंड स्पाइरोगाइरा का। दोनों को हम कंपेयर करके पढ़ने वाले हैं बेटा, ध्यान से देखना। सबसे पहले तो इनको हम कॉमनली क्या कहते हैं वो चीज आप ध्यान से सुनो। यूलोथ्रिक्स जो होता है इसको कॉमनली कहा जाता है पोंड वूल, विंटर एल्गी और वैट वूल एल्गी। क्या कहते हैं इसको? पोंड वूल, विंटर एल्गी और वैट वूल एल्गी। स्पाइरोगाइरा को कॉमनली कहा जाता है बेटा पॉन्ड स्कम, वाटर सिल्क और मरमेड ट्रेसेस या princess hair. Pond scum, princess hair commonly पूछा जाता है, या वाटर सिल्क या मरमेड ट्रेसेस। क्यों कहते हैं बेटा इसको? क्योंकि pectose layer of spirogyra filaments become mucilaginous. क्योंकि स्पाइरोगाइरा फिलामेंट की जो पेक्टोज लेयर है वो म्यूसिलेजिनस हो जाती है। बेटा इसमें मैं आपको बता देती हूँ कि जो इनकी सेल वॉल है ना वो दो लेयर की बनी है। इनर लेयर तो सेल्यूलोज की होती है और आउटर लेयर जो होती है वो पेक्ट्री, पेक्टिन की होती है। तो जो आउटर लेयर है इनकी वो म्यूसिलेजिनस हो जाती है। तो म्यूसिलेज क्या होता है? एक शाइनी स्टिकी मटेरियल होता है। तो उसकी वजह से इनकी अपीयरेंस कैसे दिखाई देती है? मतलब वाटर सिल्क, सिल्की अपीयरेंस आती है, शाइनिंग अपीयरेंस आती है। इसलिए इनको क्या कहा जाता है? वाटर सिल्क, मरमेड ट्रेसेस या प्रिंसेस हेयर कहा जाता है। ये कॉमनली पूछा जाता है एग्जाम्स में कि इसको आप प्रिंसेस हेयर या मरमेड ट्रेसेस या वाटर सिल्क क्यों कहते हैं। तो इसका कारण क्या है कि क्योंकि इनकी जो आउटर सेल वॉल है वो पेक्टिन की बनी है और इनकी जो पेक्टोज लेयर है वो म्यूसिलेजिनस हो जाती है। देखो इसमें डायग्राम में भी हमने म्यूसिलेजिनस शीथ दिखाई है। एक्चुअल में ये म्यूसिलेजिनस शीथ किससे बनी है? पेक्टोज लेयर ही म्यूसिलेजिनस हो जाती है। तो ये चीज ध्यान रखना। दोनों ही बेटा, दोनों के दोनों जो एल्गी है मल्टी सेलुलर है और फिलामेंटस है, पूरी लॉन्ग थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर होती है इनकी। मैं सिर्फ यहाँ पर इनकी एक सेल को हाईलाइट करके दिखा रही हूँ। किसको हाईलाइट करके दिखा रही हूँ? एक सेल को। पूरी सेल को, पूरा पूरा के पूरे एल्गी को हम नहीं दिखा रहे, सिर्फ उसके एक पार्ट को जूम करके दिखा रहे। तो ध्यान से देखना, इसकी एक सेल को मैं दिखा रही हूँ, वैसे तो ये मल्टी सेल्यूलर है। तो जो आपका यूलोथ्रिक्स है इसके अंदर ये देखो, ये आपको क्लोरोप्लास्ट की शेप दिखाई दे रही होगी। ध्यान रखना क्लोरोप्लास्ट का पॉइंट इंपॉर्टेंट पॉइंट है इन तीनों में कंपैरिजन में। इनका जो क्लोरोप्लास्ट होता है वो कॉलर शेप्ड होता है। कैसा होता है? Collar shaped. और एक सेल में जनरली एक ही क्लोरोप्लास्ट होता है।
जबकि स्पाइरोगाइरा में आपको कई सारे ऐसे रिबन शेप्ड के क्लोरोप्लास्ट दिखाई दे रहे होंगे। ठीक है, कई सारे होते हैं, यहाँ पर हमने कुछ दिखाया है, बाकी नंबर वन से लेकर के वेरी करता है, फ्यू नंबर तक वेरी करता है। ठीक है, तो इसमें कॉलर शेप्ड क्लोरोप्लास्ट है, इसमें रिबन शेप्ड क्लोरोप्लास्ट है। इसमें वन क्लोरोप्लास्ट होता है एक सेल में, एक बॉडी में नहीं कह रहे, एक ऑर्गेनिज्म में नहीं कह रहे, क्योंकि ये मल्टी सेल्यूलर होता है तो हर सेल में एक क्लोरोप्लास्ट होता है। इसमें एक सेल में one to many chloroplast, one to few chloroplast होते हैं। तो ये चीज आप ध्यान रखना। इसके अंदर भी हमने ये पायरिनोइड स्टोरेज बॉडीज दिखाई है, ये इनका न्यूक्लियस हमने दिखाया है। सिमिलरली यहाँ पर भी हमने न्यूक्लियस दिखाया है, ये इनकी आउटर पेक्टोज लेयर जो कि म्यूसिलेजिनस हो जाती है उसको हमने दिखाया है, और ये कई सारे इनके ऊपर पायरिनोइड्स हैं। तो ये चीज आपको ध्यान रखनी है। नेक्स्ट पॉइंट आता है कंपैरिजन का। बेटा एक चीज ध्यान रखना, यूलोथ्रिक्स जो है हमने पहले भी डिस्कस किया था, it exhibit origin of sexual reproduction. ध्यान से क्वेश्चन पढ़ना, अगर ओरिजिन ऑफ सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की बात करें तो वो तो कौन एग्जिबिट करता है, यूलोथ्रिक्स। लेकिन complete evolution of sexual reproduction की बात करें या simply evolution of sexual reproduction की बात करें तो वो आता है आपका क्लेमाइडोमोनास। ठीक है, ये भी मल्टी सेल्यूलर एल्गी है, ये भी मल्टी सेल्यूलर एल्गी है, ये भी फिलामेंटस है, ये भी फिलामेंटस है, ये भी अनब्रांच्ड ग्रीन एल्गी है, ये भी अनब्रांच्ड ग्रीन एल्गी है। ये इनके कॉमन पॉइंट है, ध्यान देना। ये भी अनब्रांच्ड है, ये भी अनब्रांच्ड है, कोई ब्रांचिंग नहीं है, ये भी ग्रीन एल्गी है, ये भी ग्रीन एल्गी। हैबिटेट की अगर हम बात करें, अब कंपैरिजन स्टार्ट होता है, ध्यान से देखना। अगर हम यूलोथ्रिक्स की बात करें तो वो कॉमनली हमें फ्रेश वाटर में मिलता है, ये भी फ्रेश वाटर में मिलता है, लेकिन यूलोथ्रिक्स फ्रेश वाटर कैसे फ्रेश वाटर में मिलता है, या तो कोल्ड स्टेगनेंट वाटर हो, स्टेगनेंट मतलब एक जगह पे खड़ा हुआ, फ्लो नहीं कर रहा है, लेकिन कोल्ड होना चाहिए, या फिर स्लो फ्लोइंग वाटर हो लेकिन कोल्ड हो। जबकि स्पाइरोगाइरा आपको कैसे वाटर में मिलेगा, वार्म वाटर में। हालांकि ये भी स्टेगनेंट वाटर या स्लो फ्लोइंग वाटर में ही मिलता है, लेकिन यूलोथ्रिक्स आपको कोल्ड वाटर में मिलेगा और स्पाइरोगाइरा आपको कैसे वाटर में मिलेगा, वार्म वाटर में। किसमें बेटा, वार्म वाटर में। ठीक है, अब हम आते हैं इनकी सेल वॉल लेयर के बारे में। तो इसकी इनर लेयर बनी है सेलुलोज की, आउटर लेयर बनी है पेक्टिन की, जिसको हम प्रोपेक्टिन भी कहते हैं। ठीक है, वॉल लेयर टू लेयर्ड है, डबल लेयर्ड है, आउटर वॉल पेक्टिन की बनी है, इनर वॉल सेल्यूलोज की बनी है। सेम इसमें भी है, इनर वॉल सेल्यूलोज की बनी है जैसे यहाँ पे थी, आउटर वॉल पेक्टिन की बनी है। लेकिन इसमें क्या है, जो आउटर वॉल है वो म्यूसिलेजिनस हो जाती है।
जिसकी वजह से स्पाइरोगाइरा के जो फिलामेंट होते हैं वो स्मूथ इन टच हो जाते हैं। बेटा ध्यान देना, पोंड वूल तो किसको कहते हैं? यूलोथ्रिक्स को, और पोंड स्कम किसको कहते हैं? स्पाइरोगाइरा को। यूलोथ्रिक्स क्योंकि कोल्ड वाटर में मिलता है इसलिए इसको विंटर एल्गी या वैट वूल एल्गी भी कहते हैं, ठीक है, ये चीज ध्यान रखना। जबकि स्पाइरोगाइरा आपका कैसे वाटर में मिलेगा? वार्म वाटर में। तो ये कुछ डिफरेंस यहाँ पे आए। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट आता है, अब हम आते हैं इसके मेन इंपॉर्टेंट पार्ट पे। तो इसकी जो सेल्स है वो यूनिन्यूक्लिएटेड है, स्पाइरोगाइरा की भी जो सेल है वो यूनिन्यूक्लिएटेड है, सिंगल न्यूक्लियस है। हालाँकि दोनों ही मल्टी सेल्यूलर है, लेकिन एक सेल में एक ही न्यूक्लियस यूलोथ्रिक्स में होता है और एक ही न्यूक्लियस स्पाइरोगाइरा में होता है। यूलोथ्रिक्स में भी वन सेंट्रल वैक्यूल होता है और स्पाइरोगाइरा में भी वन सेंट्रल वैक्यूल होता है, क्योंकि सेंट्रल वैक्यूल किसका कैरेक्टर है बेटा? प्लांट सेल का। तो हम प्लांट सेल की ही बात करें तो इसमें भी एक सेंट्रल वैक्यूल है और इसमें भी एक सेंट्रल वैक्यूल है। अब आता है मेन डिफरेंस का पॉइंट जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। क्या? यूलोथ्रिक्स के अंदर एक पेरिफेरल, पेरिफेरल मतलब पेरीफेरी पे होता है, गिर्डल लाइक या कॉलर शेप्ड। ध्यान से सुना, कॉलर शेप्ड भी आ जाता है, कई बार गिर्डल शेप भी बोल देते हैं। तो कॉलर शेप्ड या गिर्डल शेप का जो क्लोरोप्लास्ट होता है वो किसमें होता है? यूलोथ्रिक्स में। ये इसका एक इंपॉर्टेंट फीचर है, ध्यान देना। यूलोथ्रिक्स में क्लोरोप्लास्ट कैसा होता है? कॉलर या गिर्डल शेप, और एक सेल में एक ही क्लोरोप्लास्ट होता है। जबकि स्पाइरोगाइरा में जो क्लोरोप्लास्ट होता है बेटा वो होता है रिबन शेप का, और रिबन शेप में भी क्वाइल्ड होता है। क्वाइल्ड क्यों होता है? क्योंकि उसकी ओरिएंटेशन कैसी होती है? Anti clockwise. Anti clockwise clock, coil करेगा। एंटी क्लॉकवाइज क्वाइलिंग को हम कहते हैं सिनिस्ट्रल क्वाइलिंग या लेफ्ट हैंडेड क्वाइलिंग भी कहते हैं। इनमें से कोई भी वर्ड आ जाता है, ये ध्यान देना। रिबन शेप्ड क्लोरोप्लास्ट जो है वो क्वाइल्ड है, और क्वाइलिंग उनमें कैसे होगी? Anti clockwise coiling. Anti clockwise coiling करेंगे बेटा, वो कैसे करेंगे? एंटी क्लॉकवाइज क्वाइलिंग, या एंटी क्लॉकवाइज क्वाइलिंग को ही हम सिनिस्ट्रल क्वाइलिंग भी कहते हैं या लेफ्ट हैंडेड क्वाइलिंग कहते हैं। इसके अपोजिट दूसरी क्वाइलिंग को हम क्या कहते हैं? डेक्स्ट्रल, राइट हैंडेड क्वाइलिंग। लेकिन इसके केस में क्या कैसे होती है? सिनिस्ट्रल, ठीक है। ये एंटी क्लॉकवाइज क्वाइलिंग है, लेफ्ट हैंडेड क्वाइलिंग है। ये क्वाइल्ड नहीं होते हैं, ये तो कॉलर शेप होते हैं। पायरिनोइड्स की बात करें तो यूलोथ्रिक्स में फ्यू पायरिनोइड्स होते हैं, Two to many in each chloroplast, her chloroplast में दो या दो से ज्यादा मैनी आपको पायरिनोइड्स देखने को मिलेंगे। इनके केस में स्पाइरोगाइरा में मैनी पायरिनोइड्स होते हैं, लेकिन बेटा इनके केस में आप रिबन शेप स्ट्रक्चर में अगर आप देखो तो पायरिनोइड्स जो है वो इक्वल डिस्टेंस पे ऐसे रो में अरेंज होते हैं। किसमें अरेंज होते हैं? रो में। तो इक्वल डिस्टेंस में रो में अरेंज होते हैं, जबकि यूलोथ्रिक्स में देखो दो पायरिनोइड मैंने आपको यहाँ पे दिखाया है, टू टू मैनी पायरिनोइड्स हो सकते हैं, लेकिन इनमें मैनी होते हैं और वो रो में इक्वल डिस्टेंस में लोकेटेड होते हैं। तो ये चीज आप ध्यान रखना, ये चीज इंपॉर्टेंट है। इनके केस में रिप्रोडक्शन की अगर हम बात करें तो यूलोथ्रिक्स में आपको तीनों मेथड से रिप्रोडक्शन देखने को मिलेगा, vegetative, asexual and sexual. Vegetative reproduction होता है फ्रेगमेंटेशन से, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होगा जूस्पोर बनेगा, या तो जूस्पोर बनेगा या फिर कई बार पालमेला स्टेज भी बन जाती है जिसमें एप्लानोस्पोर या हिप्नोस्पोर आपके बनेंगे। क्या बनेंगे? एप्लानोस्पोर या हिप्नोस्पोर। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की अगर हम बात करें तो ये आइसोगैमस होते हैं। कैसे होते हैं बेटा? आइसोगैमस। ये चीज ध्यान रखना, फ्यूजिंग गैमेट जो होंगे वो साइज में सेम होंगे, ये चीज ध्यान देना। जबकि स्पाइरोगाइरा ये इंपॉर्टेंट है, वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट है जो पूछा जाता है। स्पाइरोगाइरा में सेक्सुअल रिप्रोडक्शन देखने को मिलेगी, लेकिन वो भी कैसी? कंजुगेशन, बाई कॉन्जुगेशन, जैसे कि मोनेरा के मेंबर्स में हो रहा था ना हॉरिजॉन्टल जीन ट्रांसफर। लेकिन हॉरिजॉन्टल जीन ट्रांसफर किसमें हो रहा है? एक ही फिलामेंट की दो सेल्स में या दो अलग-अलग फिलामेंट के बीच में? तो उसके बेसिस पर दो टाइप का कंजुगेशन इनमें होता है। एक तो होता है स्केलेरिफॉर्म कंजुगेशन और दूसरा होता है लेटरल कंजुगेशन। स्केलेरिफॉर्म जो कंजुगेशन होता है उसमें जो आपकी स्पीसीज जो कंजुगेशन करती है वो डाइओशियस होती है, मतलब डोनर और रिसिपिएंट दो अलग-अलग स्पीसीज से बिलोंग करती है। That means वो हेट्रोथैलिक होते हैं, दो डिफरेंट टाइप के थैलस उनमें होते हैं, एक डोनर और एक रिसिपिएंट। तो इसके केस में दो अलग-अलग फिलामेंट इन्वॉल्व होंगे, that means दो अपोजिट स्ट्रेन के फिलामेंट होते हैं, दो अपोजिट स्ट्रेन के फिलामेंट की सेल्स होती है। जबकि लेटरल कंजुगेशन ये पूछते हैं स्केलेरिफॉर्म में स्पीसीज कैसी होती है, डाइओशियस, हेट्रोथैलिक या मोनोशियस, होमोथैलिक, ये आपसे पूछेंगे तो ये आपको ध्यान होना चाहिए। लेटरल कंजुगेशन जो आपके स्पाइरोगाइरा के मेंबर करते हैं वो मोनोशियस होते हैं।
कैसे होते हैं? मोनोसियस, मतलब होमोथैलिक होते हैं। दैट मीन्स एक ही आपका जो एल्गी है उसके दो अलग-अलग सेल्स में, एडजेसेंट सेल्स के बीच में क्या हो जाता है? कॉन्जुगेशन हो जाता है। फिलामेंट एक ही है आपका, लेकिन उस फिलामेंट की दो एडजेसेंट सेल में एक्सचेंज होता है मटेरियल का। और ये कॉमनली हमें किन में देखने को मिलता है? स-, आपका Spirogyra affinis and Spirogyra phaneosema species के अंदर। किसके केस में? Spirogyra affinis and Spirogyra phaneosema के केस में। स्कैलरीफॉर्म कंजुगेशन को स्कैलरीफॉर्म क्यों कह रहे हैं? क्योंकि जब दो अलग-अलग फिलामेंट की अपोजिट सेल कंजुगेशन करेंगी तो वो एक लेडर, क्योंकि कंजुगेशन ट्यूब बनेगी उनके बीच में, तो वो एक लेडर लाइक अपीयरेंस शो करते हैं। जैसे ये एक फंगाई है, ये एक आपका एल्गी है, ये दूसरा एल्गी है, इनकी एडजेसेंट सेल के बीच में एक्सचेंज होगा तो ऐसे लेडर लाइक अपीयरेंस बनती है, इसलिए इनको हम क्या कह रहे हैं? स्कैलरीफॉर्म कंजुगेशन कह रहे हैं। क्या कह रहे हैं? स्कैलरीफॉर्म। तो ये चीज आप ध्यान रखना, ये पार्ट है इसका इंपॉर्टेंट पार्ट। एक बार मैं दोबारा से रिवाइज करा देती हूँ, मेन मेन पॉइंट ध्यान से देख लेना एक बार। यूलोथ्रिक्स को कॉमनली पॉन्ड वूल कहते हैं, स्पाइरोगाइरा को पॉन्ड स्कम कहा जाता है। क्या कहा जाता है? Pond scum. यूलोथ्रिक्स को विंटर एल्गी भी कहते हैं या विंटर वूल एल्गी भी कहते हैं, क्योंकि ये कोल्ड वाटर में मिलता है, या तो स्टेगनेंट वाटर या स्लो फ्लोइंग वाटर। स्पाइरोगाइरा इसके विपरीत वार्म वाटर में पाया जाता है। स्पाइरोगाइरा को मरमेड ट्रेसेस, वाटर सिल्क या प्रिंसेस एयर भी कहते हैं, क्योंकि इसकी जो पेक्टोज लेयर होती है वो म्यूसिलेजिनस हो जाती है। वॉल लेयर की अगर हम बात करें तो यूलोथ्रिक्स डबल लेयर्ड होता है, इनर वॉल लेयर सेल्यूलोज की है, आउटर पेक्टिन की है। सेम इसमें भी होता है, इनर वॉल लेयर सेल्यूलोज की है, आउटर पेक्टिन की है, लेकिन इनकी पेक्टोज जो लेयर है वो म्यूसिलेजिनस हो जाती है। ये चीज आप ध्यान रखना। इसके अलावा और जो मेन डिफरेंस आता है इनमें वो किसका आता है? इनके क्लोरोप्लास्ट का। दोनों ही, अ, फिलामेंटस मल्टी सेल्यूलर एल्गी है, अनब्रांच्ड एल्गी, ग्रीन एल्गी। लेकिन यूलोथ्रिक्स की एक सेल में एक ही क्लोरोप्लास्ट होता है और वो भी गिर्डल या कॉलर शेप्ड होता है। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है बेटा, ध्यान देना। जबकि स्पाइरोगाइरा में एक सेल में एक से 16 क्लोरोप्लास्ट होते हैं और क्लोरोप्लास्ट की शेप कैसी होती है? रिबन शेप, लेकिन वो क्वाइल्ड होते हैं और क्वाइलिंग इनमें कैसी होती है? एंटी क्लॉकवाइज, या इसी को हम सिनिस्ट्रल बोलते हैं या लेफ्ट हैंडेड क्वाइलिंग बोलते हैं। तो ये चीज आप ध्यान रखना, ये इसमें डिफरेंस है। पायरिनोइड्स की बात करें तो यूलोथ्रिक्स में फ्यू पायरिनोइड्स होते हैं, टू टू मैनी। हमेशा पायरिनोइड्स स्पाइरोगाइरा में मैनी होते हैं और रो में अरेंज होते हैं एट इक्वल डिस्टेंस।
रिप्रोडक्शन की अगर हम बात करें तो आपको यूलोथ्रिक्स में तीनों मोड से रिप्रोडक्शन देखने को मिलेगी, vegetative, asexual and sexual. Vegetative में फ्रेगमेंटेशन, एसेक्सुअल में जूस्पोर बनता है, कई बार पाल्मेला स्टेज भी बन जाती है with aplanospore and hypnospore. Sexual reproduction में लेकिन एक ही कंडीशन होती है, आइसोगैमस। लेकिन स्पाइरोगाइरा बिल्कुल अपोजिट है, इसमें कंजुगेशन दिखाई देती है, और कंजुगेशन भी कैसे, या तो स्केलेरी फॉर्म या लेटरल। स्केलेरी फॉर्म तो किन में, जब आपके दो स्पाइरोगाइरा, दो डिफरेंट स्पाइरोगाइरा के बीच में कंजुगेशन हो रही है, दो डिफरेंट स्ट्रीम से बिलोंग करते हैं, उनके दो अपोजिट सेल्स में आपका क्या हो रहा है, कंजुगेशन हो रहा है। तो कंजुगेशन दो अपोजिट सेल्स में, दो डिफरेंट फिलामेंट में बनता है तो वो लैडर लाइक अपीयरेंस देता है, जबकि लेटरल में एक ही फिलामेंट के दो एडजेसेंट सेल के बीच में कंजुगेशन हो जाता है। तो दो एडजेसेंट सेल में एक ही मोनोशियस थैलस आपके पास है, होमोथैलिक है, तो उसको हम कहते हैं लेटरल कंजुगेशन। तो आई थिंक आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। तो ये था आज का बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक था जिसमें हमने डिस्कस किया था लास्ट लेक्चर में क्लैमाइडोमोनास के बारे में, और अब हमने कंपेयर कर लिया है यूलोथ्रिक्स एंड स्पाइरोगाइरा के बारे में। नेक्स्ट जो लेक्चर होने वाला है वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है। एल्गी की तीनों क्लासेस का मैं कंपैरिजन कराऊंगी डिटेल में। एनसीईआरटी हम ऑलरेडी कर चुके हैं बेटा।